हमारे चैनल पर आप सभी के स्वागत है आज मैं मचली की ڈज՞ाइन लेकर आई हूँ देखिए इसको कैसे बनाएंगे और इस डिजाइन से आप डैनिंग टेबल का मैट बना सकते हैं कुशन कभर बना सकते हैं और पैदान भी इस डिजाइन से बना सकते हैं बहुत ही सुन्दर लगता है ये देखिए देखिए मैं इसको इस सेप में बनाई हूँ मचली की तो डिजाइन कई बनती रहती है लेकिन इसका थोड़ा अलग है बहुत ही सुन्दर लगता है ये देखिए ये उसका आख है और ये इसका सेप जो है ये इस तरह आया हुआ है आइसे करके, देखिए, आइए शुरू करते हैं, देखिए इसको कैसे बनाएंगे, तो देखिए पहले हम इसमें, देखिए पहले हम इसमें क्या करेंगे, कि इसको हम दो बर ऐसे इस धागे को इस तरह, देखिए, दो बर लेंगे, और फिर इसमें हम, यह देखिए, इस तरह, एक, दो, दो चेन ले लिए, ये तीन, तीन हो गया, अब इसमें हम देखिए, ये डबल क्रोश यहां, तीन बुनेंगे यहां पर, इस तरह, ये तीन हो गया, इसके बाद, एक, दो, दो चेन लेंगे, उसके बाद, फिर हम डबल क्रोश यहां, यहां पर, तीन बुनेंगे, इस तरह, देखिए, एक, दो, तीन, ये तीन हो गया, फिर यहां पर हम दो चेन लेंगे, और फिर ये, डबल क्रोश यह तीन बुनेंगे, इस तरह, फिर दो चेन लेंगे, ऐसे, फिर ये डबल क्रोश यह तीन बुनेंगे, ये हो गया, अभी यहां पर देखिए, इसको हम, इस तरह, बंद कर दिए, एक, दो, तीन, ये तीन चेन हो गया, अब हम इसको, इसमे बुन लेंगे, इसमे, देखिए, पले, इसको हम, इस तरह, निकालेंगे, इसको, ये देखिए, इसको खीच दिये थे, और, इसको इस तरह, हम, बुनते हुए, यहां पर आएंगे, यहां तक, ये देखिए, यहां पर, तीन चेनल लेना है, इस तरह, और, इसमे, डबल कुरूज, ये तीन, इस तरह, निकाल लेना है, ऐसे, फिर, यहां पर, हम, दो चेनल लेंगे, फिर, इसी में, ये देखिए, इसी में, फिर, डबल कुरूज, ये तीन, निकालना है, इस तरह, आइसे बनाना है, इसको, फिर, यहां पर, हम, ये दो चेनल ले लिए, यहां पर, एक चेनल लेना है, और इसमें, ये डबल कुरूज, फिर, निकालना है, तीन, इस तरह, और इसमें दो चेनल लेना है ऐसे फिर इसी में डबल कुरूशियां तिन निकलना है इस तरह फिर इसी तरह हम यहां तक कम्पलीट करेंगे यह देखिए यह कम्पलीट हो गया यहां तक अब यहां पर एक चेनल लेकर और इसमें इस तरह बंद कर देना है और फिर इसको हम इस तरह बुनते हुए यहां तक आएंगे यह देखिए फिर यहां पर हम तीन चेनल ले लेंगे ऐसे और फिर इसमें दो चेनल लेकर इसमें फिर तीन निकलना है डवल क्रोशियां इस तरह बंद कर देखिए फिर एक चेनल लेकर इसमें यह डवल क्रोशियां तीन निकलना है इस तरह फिर एक चेनल लेना है यहां पर फिर इसमें डवल क्रोशियां तीन निकलना है इस तरह फिर इसमें दो चेनल लेना है ऐसे और फिर इसमें डवल क्रोशियां तीन निकलना है इस तरह यह देखिए ऐसे बनाना है और यहां तक इसी तरह हमको कंप्लीट करना है यहां तक देखिए यह हो गया यहां तक फिर हम यहां पर एक चेनल लेकर इसको इसमें बंद कर देंगे इस तरह फिर हम इसमें यह देखिए फिर यहां पर यह तीन चेनल लेना है और यह डवल क्रोशियां तीन बर निकलना है इस तरह कि यह देखिए यहां तक यह कंप्लीट हो गया इस तरह हम इसमें बनाएंगे एक चेनल लेकर अब यह जो है यह बीच वला हम इसके यह दोनों किनारे में बुनेंगे जैसे ये मैंने भूनी थी यह देखिए यह यहां इसी तरह हम इसके दोनों साइडे में इधर और इधर इस तरह भूनेंगे ये डबल प्रॉसिया यह देखिए यह तीन हो गया फिर एक चेन लेकर फिर इसमें डबल कुरूश यह तीन बनाना है इस तरह फिर एक चेन लेकर यहां पर बंद कर देना है इसको यह देखिए ऐसी फिर बनानी है देखिए यह कम्प्लीट हो गया इसको हम यहां पर कट कर दिये और इसका हम इसे आख बना लेंगे ऐसे देखिए इस तरह यह है यह देखिए तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, एगारा, बारा यह बारा बना लिए इस तरह यह देखिए यह हमने इसको यह एक, दो, तीन, चार, यह चार बनाए थे अब यहाँ पर हम इसका इस तरह लेकर आख सिलाई कर देंगे ऐसे यह देखिए, यहाँ पर हमने इसको शिलाई कर दिये यह अब यहाँ से हम दूसरा धागा लेंगे यहाँ से इस तरह आइसे करके यह डबल कुरूसियां तीन निकालेंगे इसमें आइसे फिर एक चैन ले लेंगे फिर यहाँ भी तीन डबल कुरूसियां निकालेंगे यह देखिए यहाँ तक इसको बनाना है यह छे हो गया एक दो तीन चार पांच छे छे हो गया अब यहाँ पर हम इसको इस से एक दो तीन यह तीन चैन ले लिए फिर इसको हम इस तरह बनाएंगे देखिए इसी तरह हम बनाते हुए यहाँ तक आएंगे यह तक यह देखिए इस दूसरा लैन में यह पांच हो गया अब यहाँ पर हम इसको किनारे पर इस तरह एक बनाएंगे और फिर यहाँ पर हम तीन चैन ले ले लेंगे इस तरह और फिर हम इसमें यह तीन बनाएंगे डबल क्रूसिया इसी तरह यहाँ तक हम बनाएंगे इसको यह देखिए यह कंपलीट हो गया यह देखिए एक दो तीन चार चार लैन में यह कंपलीट हो गया यह देखिए अब इसको हम यहाँ से इसको जोड़ेंगे इस धागे को ऐसे इस्तरहँ यह तीन चेन हो गया यह वपर कैसम वहाँ रहत बनाएंगे बनाएंगे ठीन चार लैंगे यह बनाएंगे फीच्व़ेशन पीघान नहाँ पएल्गे भासितरहई वहाँ फिर इसी तरह हम डबल क्रोशियां बुनते हुए यहां तक आएंगे इस किनारे तक यह यहां तक देखिए यहां पर हम दूसरा दागा जोड़ेंगे इसे यहां से इस तरह, देखिए इस तरह, एक, दो, तीन, तीन चेन लेकर, इसमें तीन डबल क्रोश या निकालेंगे ऐसे, फिर एक चेन यहाँ पर ले लेंगे, यहाँ तरह, इस तरह, इसी तरह हम यहाँ तक इसको बनाएंगे, यहाँ तक, इसमें देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ बनेगा यहाँ पर, यहाँ तक, ये देखिए ये complete हो गया इसमें एक दो तीन चार चोथा लेंड में complete हो गया ये एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ बना था ये अब इसको हम यहां से जोड़ेंगे इस सैट से तो इसको ऐसे कर लेंगे ये देखिए ये यहां पर हम तीन चेन ले लेंगे ऐसे और इसमें डबल तीन कुरोशिया निका लेंगे ऐसे इस तरह फिर एक चेन लेने के बाद फिर हम इसमें इसको ये डबल तीन निकालेंगे डबल कुरोशिया ऐसे ये देखिए इसी तरह हम इसमें ये देखिए यहां पर ये देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ये दस इसमें बनेगा इस तरह ये देखिए ये complete हो गया ये देखिए एक, दो, तीन, चार ये चार लाइन में complete हो गया और ये देखिए उपर आके एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ नौ बना हुआ है और नीचे ये दस बना है अब यहाँ पर हम इसको ऐसे गुमा के यहाँ से हम दूसरा धगा जोड़ेंगे ये देखिए अब दूसरी धगा हम यहाँ पर लगाएंगे इसको इस तरह ये देखिए ये तीन चेन हो गया और फिर हम यहाँ पर इसको ये डबल क्रोश ये तीन निकालेंगे इसी तरह ये देखिए इस तरह आ गया ये फिर यहाँ पर हम एक चेन लेकर इसमें हम इसको बुनेंगे ऐसे ये तीन डबल क्रोश ये हो गया यहाँ भी फिर एक चेन लेकर यहाँ बुनेंगे इसको इस तरह ये देखिए इसे हैं ये ये दस ऐसे बुनेंगे हम एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ये दस होगा हो जाएगा यहाँ तक इसी तरह बुनेंगे हम ये देखिए ये पहला लाइन ये दस हो गया और उपर ये आठ हुआ है यहाँ पर हम इसको देखिए इस तरह ये देखिए इस तरह ये बनाएंगे इसका सेप अब यहाँ से ऐसे हो जाएगा इस तरह ये देखिए इसका जो सेप है यहाँ से ये इस तरह जाएगा ऐसे करके ऐसे पर क्या करेंगे हम कि इसको एक दो तीन ये तीन चैनल ले लिए अब हम इसमें इसको ये डबल तीन निकालेंगे डबल क्रोस ये तीन ये देखिए इस तरह एक चैनल लेकर फिर हम इसी तरह इसको बुनेंगे यहाँ तक ये कम्पलीट करेंगे ये देखिए ये यहाँ पर कम्पलीट हो गया इसको ये देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ यहाँ पर आठ हो गई है चोथे लाइन में यहाँ पर देखिए एक दो तीन ये तीन चैनल ले लिए और इसको हम इस तरह ये देखिए इसको हम इस तरह बुन लिए यहाँ पर ये हो गया कम्पलीट इसको इस तरह लिए हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया निकालेंगे यहाँ पर लास्ट में ऐसे दो चैनल लेने के पार इस तरह ये देखिए ये हो गया ये देखिए ये कम्पलीट हो गया इसमें एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ ये आठ बनाए अब हम इसको यहाँ से दूसरा धागा जोड़ेंगे इस तरह यहाँ पर एक दो तीन ये तीन ले लिए यहाँ पर अब ये देखिए हम डबल कुरूसिया यहाँ पर तीन निकालेंगे इसी तरह फिर एक चेन ले लिए एक चेन लेने के बाद फिर हम इसमें ये डबल कुरूसिया निकालेंगे यहाँ पर इस तरह इस लाइन में हम बारा बनाएंगे ऐसे यहाँ से यहाँ तक यह देखिए यह जैसे यह बना हुआ है ऐसे इसका शेप ऐसे जाएगा फिर हम यहाँ से इसका इस तरह हम शेप लेंगे इस तरह यह देखिए यहाँ पर हम इसको इसमें यहाँ पर हम डबल कुरूसिया एक निकालें फिर इसके उपर हम दो डबल कुरूसिया निकालेंगे ऐसे इस तरह आप देखिए इसको यहाँ क्या करेंगे कि यहां पर हम एक, दो, तीन, यह तीन चेन हो गया, और फिर हम यहां पर इस तरह, डबल कुड़ोश यह तीन निकालेंगे इसमें, यह देखिए, यह इस तरह जाएगा इसका सेब, ऐसे, यह देखिए इस तरह, जैसे यह है, यह, इसी तरह यह भी जाएगा, ऐसे, इसी तरह हम यहां तक कम्प्लीट करेंगे, यह देखिए, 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 यह द से दूसरा धागा जोड़ेंगे, इस तरह यह देखिए, एक, दो, तीन, यह तीन चैन हो गया, अब हम इसको, अब इसमें हम इसको, यह डबल क्रोशियां तीन निकालेंगा ऐसे, यह देखिए, इस तरह, यह, और इसको हम इसी में जोड़ेंगे, इसको, इस तरह, यह, देखिए, हो गया यह, अब यहाँ पर एक चैन लेकर, इसमें हम फिर डबल तीन क्रोशियां निकालेंगा ऐसे, यह, देखिए, यह, इसी तरह, यहाँ से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, यह, दस निकालेंगा, इसी तरह, यह देखिए यह कंप्लीट हो गया यहाँ पर यह चोथा लाइन यह कंप्लीट हो गया देखिए एक, दो, तीन, चार और यह यहाँ पर यह दस था एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस फिर यह चोथा लाइन में एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ बनाए अब इसको हम यहाँ पर यह देखिए एक, दो, यह दो चेन लेकर यहाँ पर इसको हम ऐसे कर दिए इस तरह अब यहाँ से हम फिर इसमें दूसरा धगा लगाएंगे यह देखिए यहाँ से यह तीन हो गया चेन अब इसमें हम इसको यहाँ पर ऐसे लेलेंगे इस तरह यह देखिए एक यह दो यह तीन फिर एक चेन ले लेंगे फिर इसमें डबल क्रूस यह तीन निकालेंगे ऐसे इस तरह और इन दोनों को हम बाहन देंगे यहाँ पर देखिए यहाँ से यहाँ तक यह 11 बनेगा यहाँ तक यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस 11 11 बनेगा इसमें यह नहीं बनेगा यह यही से यह से गुम जाएगा इस तरह यह देखिए यह यहाँ से यहाँ तक 11 हो गया अब इसमें हम इसको क्या करेंगे कि इस तरह ये देखिए इसमें हम इस तरह ले लेंगे इसको और फिर यहां से एक, दो, तीन ये तीन चेन देखर हम इसमें इसको बूनेंगे ऐसे ये इस तरह जाएगा ये देखिए इसमें डबल क्रोशिया हम तीन निकालेंगे ऐसे ये देखिए इसी तरह यहां तक हम बूनेंगे इसको ये देखिए ये तीसरा लाइन है यहां पर हम इसको इस तरह बूनेंगे ऐसे फिर यहां पर हम एक, दो, तीन तीन चेन ले लेंगे और फिर हम इसमें डबल तीन क्रोशिया निकालेंगे ऐसे इस तरह देखिए इस तरह बनेगा ये ये ऐसे और ये इस तरह ये ऐसे जाएगा ये देखिए ये चोथा लाइन कंपलीट हो गया यहां पर हम ये चोथा लाइन में साथ लिए हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ अब यहां पर हम क्या करेंगे इसको कि इसमें हम इसको इस तरह बंद कर दिये देखिए यहां से इसका सेप जो है ऐसे आ गया और यहां से हम इसका पूंच बनाएंगे ऐसे करके ऐसे तो यहां पर हम दूसरा धागा जोड़ेंगे यहां से यह देखिए यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे चेन हो गया अब इसी में हम इसको इस तरह डबल क्रोशिय तीन निकालेंगे ऐसे यह देखिए यहां डबल क्रोशिय तीन निकाल लिए और फिर अब हम इसमें यह देखिए यह डबल क्रोशिय तीन निकालेंगे यहाँ पर हम एक चेन ले लेंगे ऐसे और इसको छोड़के इसको हम छोड़ देंगे और इसमें डबल क्रोश यह तीन निकालेंगे ऐसे करके इस तरह और फिर देखिए फिर हम इसमें यह तीन डबल क्रोश यह निकालेंगे ऐसे यह हो गया यह देखिए यहाँ पर हम तीन चेन ले लिए और लेकर हम इसी में इसको यह डबल क्रोश यह निकालेंगे और फिर हम इसमें एक दो तीन चेन लेकर इसमें हम डबल क्रोश यह निकालेंगे तीन यह देखिए यह तीसरा कंपलीट हो गया यह फिर यहाँ पर हम एक चेन लेकर इसमें फिर हम डबल क्रोश यह निकालेंगे ऐसे इसी तरह हम इसको बूनेंगे इस तरह यह जो है हम एक एक बढ़ाएंगे किनारे से दोनों साइड से यह और यह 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 देखिए यह कंपलीट हो गया यह साथ लेन बनाए थे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ लेन और उपर यह दस है यह देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस यह हो गया आप कंपलीट यह देखिए यहाँ से हम दूसरा धागा जोड़ेंगे इसको यहाँ से इस तरह और हम इसको ऐसे यह देखिए इस तरह हम बूनेंगे इसको, सिंगल कुरूशिया बूनेंगे ऐसे यहाँ पर हम इसको छोड़ देंगे और हम इसमें बूनेंगे ऐसे यह देखिए यहाँ से यहां तक हम तीन बूने हैं एक इसमें और दो इसमें और इसको हम छोड़के हम इसमें इसको इस को इस तरह बूनेंगे ऐसे और फिर हम इसमें यह सिंगल कुरूश यह तीन बूनेंगे ऐसे करके यह देखिए फिर इसमें तीन बूनेंगे ऐसे इस तरह हम तिन-तिन बूनेंगे इसमें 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 फिर इसमें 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 यह देखिए यहां से यहां तो खो गया यह जो मचली मैंने बनाई हुई इसका यह बॉर्डर है जो मैंने पहले मचली में दिखाई थी आपको तो अब इसमें हम यहां पर देखिए अब हम इसमें बूनेंगे इसको इस तरह इसमें हम एक ही बूनेंगे ऐसे इस तरह यह देखिए इसमें हम एक बूनेंगे यह देखिए इस तरह इस तरह इसको बनाएंगे ऐसे यह पूरी कम्पलीट करेंगे इसी तरह यह देखिए यह यहां तक यह कम्पलीट हो गया ऐसे अब यहां पर हम इसको इसमें नहीं बूनके इसको इसको हम छोड़ देंगे और इसमें हम इसको इस तरह इस तरह बूनेंगे यह देखिए ऐसे जाएगा यह और फिर हम इसी तरह इसको बूनते हुए चले जाएंगे देखिए इस तरह यह ऐसे आएगा यह देखिए कम्पलीट हो गया यहां तक अब यहां से हम इसको क्या करेंगे यह देखिए यहां पर हम इसमें यह देखिए यहां पर हम एक दो दो चैन ले लिए और इसी में हम इसको डबल कुरूसियां एक और निकालेंगे और एक दो दो छोड़के हम इसमें यह देखिए इसको ऐसे इसमें इस तरह बूनेंगे यह देखिए एक यह जो है अब हम इसको एक फंदे को छोड़के इसको और इसमें हम ऐसे इसको निकाल लेंगे इस तरह यह यहां का है यह और फिर हम यहां से यह देखिए दो चेन ले लिए और इसमें हम डबल कुरूसियां निकालेंगे इसी में अब देखिए एक दो दो छोड़के तीसरे में हम इसको इस तरह बनाएंगे फिर देखिए एक दो यह दो चेन हो गया अब इसी के अंदर हम इसमें यह देखिए इस तरह डबल क्रोसिय निकालेंगे ऐसे फिर देखिए एक दो दो छोड़के हम तिसरे में इसको इस तरह बूलेंगे देखिए फिर बता रही हूँ एक दो यह दो हो गया फिर देखिए इसी के अंदर हम यहां से यह डबल कुरोसिया निकालेंगे और यहां एक दो छोड़ के हम तीसरे में इसको इस तरह हम बुन लिए इसी तरह हम पूरा कमप्लीट करेंगे इसको किनारे किनारे ऐसे यह देखिए यह कमप्लीट हो गया यहां पर यह सारा बन गया यह देखिए कितना सुन्दर लग रहा है अगर हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल एकन को प्रेस करें ताकि नए नई वीडियो के नोटिफिकेशन आ जा प्रेस करेंट